Rajasthan में कांग्रेस के एक ऐसे नेता हैं जिनका उनके अनुभव से और उम्र से कहीं ज्यादा है। लोकप्रियता में भी वे अपने प्रतिद्वंदियों को मात देते नजर आते हैं, लेकिन राजस्थान की राजनीति में वे हमेशा निन्यानवे के फेर में ही उलझ कर रह जाते हैं, यानी हाशिए पर ही आकर अटक जाते हैं। वे गुर्जर समाज से आते हैं और एक बड़े वर्ग के आइडल भी माने जाते हैं। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा। पावर पॉलिटिक्स में आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान के लोकप्रिय नेता sachin pilot की, जिन्हें लोकसभा चुनाव से ठीक पहले अब छत्तीसगढ़ का प्रभारी नियुक्त कर दिया गया है। तो पायलट को राजस्थान से बाहर भेजना क्या उनको एक और झटके देने जैसा है या फिर कुछ और है इसकी वजह, इस पर भी बात करेंगे। और साथ ही बात करेंगे कि राजस्थान की सियासत में पायलट के कद और उनकी अपने चिर प्रतिद्वंदियों से किस तरह की अदावतें रही है। तो विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद अब कांग्रेस आलाकमान एक्टिव मोड में है। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर संगठन में बड़े फेरबदल कर दिए गए हैं, लेकिन कांग्रेस के कुछ फेरबदल राजनीतिक पंडितों के गले नहीं उतर पा रहे हैं। उन्हीं में से एक है sachin pilot को छत्तीसगढ़ का प्रभारी नियुक्त करना। इससे पहले कुमारी शैलजा छत्तीसगढ़ की प्रभारी थी और अब उन्हें उत्तराखंड की प्रभारी नियुक्त कर दिया गया है। पायलट को राजस्थान से बाहर भेजने के बाद सियासी गलियारों में अब अटकलें ये हैं कि क्या राजस्थान के लिए नया चेहरा तलाशा जा रहा है। अभी हाल ही के विधानसभा चुनाव में पायलट टोंक विधानसभा क्षेत्र से जीत कर आए हैं और विधायक चुने गए हैं। पायलट का यूं बाहर जाना उनके समर्थकों के लिए भी बड़ा झटका माना जा रहा है। सवाल यह भी उठ रहा है कि गहलोत चुनाव से पहले जितने पावर में थे, क्या अभी भी उतने ही पावर में हैं जो उन्होंने अपने चिर प्रतिद्वंदी sachin pilot को राजस्थान से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। दरअसल विधानसभा चुनाव में हुई करारी हार के बाद लग रहा था कि हार का ठीकरा पूरा ashok gehlot पर फूटेगा और उनका अब दिल्ली में दखल भी कम हो जाएगा। साथ ही यह राजनीतिक विश्लेषकों का मानना था कि sachin pilot की राजस्थान में वापसी दोबारा से होगी और उनको कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष या फिर नेता प्रतिपक्ष नियुक्त किया जाएगा। लेकिन हुआ दोनों में से कुछ भी नहीं, क्योंकि उनको छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनने के बाद ये दोनों ही विकल्प हाल फिलहाल खत्म हो जाते हैं। दूसरी ओर चर्चा यह भी है कि sachin pilot को छत्तीसगढ़ का प्रभारी बनाना उनके लिए एक बड़ी चुनौती भी है। दरअसल छत्तीसगढ़ में कांग्रेस इस बार कुमारी शैलजा और प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज के नेतृत्व में चुनाव लड़ी थी। सरकार रिपीट होने का भरोसा था, लेकिन ऐसी हार मिली जो नौ मंत्रियों के साथ खुद प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज भी अपनी सीट नहीं बचा पाए, जबकि भाजपा पंद्रह सीटों में से चौवन सीट पर पहुंच गई। अब बताया तो यह भी जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस ने अपनी हार पर चिंतन किया और फिर कुछ बड़े और कड़े फैसले लिए हैं। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस अब किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं चाहती, इसलिए पायलट को यहां की कमान सौंपी गई है ताकि पायलट के नेतृत्व में छत्तीसगढ़ की ग्यारह लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ा जा सके।
कुमारी शैलजा को छत्तीसगढ़ से हटाने की वजह पर भी आज अब डिस्कस कर लेते हैं। चुनाव से पहले तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम के बीच कुमारी शैलजा की जोरदार खींचतान रही थी। इस दौरान कुमारी शैलजा ने आनन फानन में फैसला लेकर मोहन मरकाम की जगह सांसद दीपक बैज को छत्तीसगढ़ कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त करवा दिया। इसके अलावा टिकट वितरण को लेकर भी वे विवादों में रही। उन्होंने 22 सिटिंग विधायकों के टिकट कटवा दिए, जिसके बाद पूर्व विधायकों ने शैलजा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। एक विधायक हैं विनय जायसवाल, उन्होंने तो उन पर पैसे के लेन देन तक के गंभीर आरोप लगा दिए थे। तो यह तो एक वजह बनी जिसके लिए छत्तीसगढ़ का प्रभारी बदला गया। लेकिन क्या sachin pilot को छत्तीसगढ़ की ज़िम्मेदारी देना कांग्रेस की कोई बड़ी रणनीति है? क्या कांग्रेस कोई बड़ा संदेश इसके ज़रिए देना चाहती है, या फिर ये खेल पूर्व सीएम ashok gehlot ने रचा है? सियासी गलियारों में अटकलें ये हैं कि क्या चुनाव हारने के बाद एक बार फिर ashok gehlot sachin pilot पर भारी पड़ रहे हैं, और इस बार तो इतने भारी हैं कि उनको राजस्थान की सियासत से ही बाहर का रास्ता दिखा दिया। राजनीति में रुचि रखने वाले लोग अब सियासी गलियारों में इसका जवाब ढूंढ रहे हैं। हालाँकि आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए कांग्रेस आलाकमान का संगठन में फेरबदल करना अप्रत्याशित तो नहीं है। ऐसे कुछ फैसले अपेक्षित थे। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इसीलिए कुछ चौंकाने वाले कदम भी उठाए हैं, ताकि विधानसभा चुनाव जैसे हालात अब लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस के न हो जाएँ। लोकसभा के रण में, रण में उतरने के लिए खड़गे ने मोर्चा संभाल लिया है और अपनी टीम में 12 महासचिव के साथ ही 12 प्रदेश प्रभारी शामिल किए हैं। लेकिन sachin pilot जैसे लोकप्रिय नेता को राजस्थान से बाहर भेजने के फैसले ने सियासी हलचल बढ़ा दी है। अब राजनीतिक पंडितों का मानना है कि sachin pilot जैसे लोकप्रिय नेता को छत्तीसगढ़ भेजना लोकसभा में कांग्रेस के लिए नुकसान का सौदा हो सकता है, क्योंकि विधानसभा चुनाव परिणामों के बाद कयास लगाए जा रहे थे कि अब पूरी तरह से राजस्थान में पायलट को पार्टी की कमान सौंप दी जाएगी। क्योंकि विधानसभा चुनाव के दौरान हुए पूरे जो प्रचार प्रसार था उसमें ashok gehlot ही छाए रहे। अपनी जन कल्याणकारी योजनाओं को लेकर वे बार-बार सरकार रिपीट करने के दावे करते रहे थे। वे चुनाव हार गए तो माना जा रहा था कि एक बार फिर कांग्रेस राजस्थान में पायलट को आगे करेगी और लोकसभा चुनाव में उनकी लोकप्रियता का फायदा भी इसको मिलेगा। लेकिन राजनीतिक जानकारों का मानना है कि कांग्रेस आलाकमान का यह फैसला लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की परेशानी, कांग्रेस को परेशानी में और ज़्यादा डाल सकता है। खैर, संगठन के फेरबदल ने यह तो साफ कर दिया है कि गहलोत की हमेशा से चलती रही है और आगे भी चलती रहेगी, क्योंकि अभी भी चल रही है। सियासी गलियारों में पायलट और गहलोत की अदावत के किस्से भी आज भी चर्चाओं में हैं और जब ये अदावतें मुखर थी तब गहलोत पूर्व में ये भी कह चुके हैं कि पायलट कभी भी राजस्थान के सीएम तो नहीं बन पाएँगे।
और चर्चाएं हैं कि आखिरकार गहलोत पायलट को राजस्थान की सियासत सियासत से बाहर करने में भी कामयाब हो ही गए। वैसे राजनीति के खेल में चेहरे और शतरंज के खेल में मोहरे बदलना नई बात नहीं है। हाँ, अभी चालें गहलोत के हाथ में हैं। पावर पॉलिटिक्स में आज के लिए बस इतना ही। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।